हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के करंट अफेयर सेशन में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि लीगल age of marriage को जो है वो बढ़ाया जा रहा है वुमेन्स के लिए। बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो है वुमेन्स को होती है, आ, इनकी एज जो है कम एज में ही इनकी शादी कर दी जाती है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती है। तो एक जेंडर इक्वालिटी के लिए भी हम इस एज को 21 ईयर, 18 ईयर जो पहले था उसको 21 ईयर कर रहे हैं। तो इसमें देखें हम कि हमारी जो सोसाइटी है इसमें जो है पैट्रियार्कल सोसाइटी है और देखते हैं कि जो वुमन होती हैं उनको जो है कम रिस्पेक्ट दिया जाता है और ये स्टेरियोटाइप बन गया है तो कि वुमेंस जो होंगी वो कम एज की ही होंगी जब ये शादी करेंगे तो। तो जब मेन होते हैं ये जब शादी करते हैं वुमेन से तो इन ये जो है हमेशा इनके दिमाग में होता है कि ये जब भी शादी करेंगे तो अपने से छोटी उम्र की लड़की से ही शादी करेंगे। इससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो है वुमेंस को फेस करने पड़ते हैं, वुमेन जो है उनको क-, बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है इनको। अब इसको देखें कि क्यों न्यूज़ में था, तो रिसेंटली यूनियन कैबिनेट ने जो है ये प्रपोजल को क्लियर किया है कि ये लोग जो है marriageable age मेन और वुमन की जो है उसको उसमें जो है यूनिफॉर्मिटी लाने वाले हैं, यानी कि समानता लाने वाले हैं। तो जब ये समानता लाएंगे तो बहुत सारे एक्ट को जो है अमेंड करना पड़ेगा, जैसे prohibition of child marriage act 2006 में जो बना था और अदर जो पर्सनल लॉज हैं उन्हें जो है अमेंड करना पड़ेगा, तब जाकर जो है 18 ईयर से 21 ईयर जो है लीगल एज बढ़ेगी। अब देखते हैं हम कि ये प्रपोजल जो 18 ईयर से 21 ईयर का जो है किया गया है वो किया है एक कमेटी ने जिसका नाम है जय जेटली कमेटी। तो एक टास्क फोर्स बनाया गया था इसके लिए। जय जेटली कमेटी ने जो है, आ, ये रिकमेंडेशन दी कि 18 ईयर से जो है 21 ईयर एज, आ, वुमेन्स की किया जाए, जो लीगल मैरिज एज है उसे बढ़ाया जाए, 18 से 21 किया जाए, जिससे एक जेंडर इक्वलिटी भी आ जाए। अब जय जेटली जो कमेटी है आ, उसके बारे में हम देखें तो जून 2020 में ministry of women child and development ने जो है इसे, इस टास्क फोर्स को सेटअप किया और इनका जो मेन उद्देश्य था ये देखना कि क्या कोरिलेशन है age of marriage का वुमेन्स के न्यूट्रिशन जो इश्यूज हो रहे हैं उस पर, प्लस जो एनीमिया का प्रेवलेंस जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है उस पर, आईएमआर जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है उस पर, जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है यानी कि मदर्स जो जिनकी डेथ हो जाती है बच्चा पैदा आ, करते वक्त, आ, वो रेट जो है किस प्रकार इफेक्ट हो रहा है age of marriage से।
तो आ, इनका क्या इफेक्ट पड़ रहा है उसके लिए जो है जय जेटली कमेटी इन इन चीज़ों पे जो है इनके कोरिलेशन को देखने वाली है। ये कमेटी ये भी देखेगी कि मैरिज एज से जो है चाइल्ड के हेल्थ पे या फिर जो है वुमन के एजुकेशन पे कितना ज़्यादा जो है वृद्धि या फिर जो है कमी आ रही है। तो इन सारी चीज़ों पे जो है ये कमेटी जांच करने वाली है। अच्छा, इसमें हम देखें कि जो हम हमारे लिए जो है एनीमिया, आईएमआर, एमएमआर जो है आ, इसके लिए इसको एज से कोरिलेशन किया जा रहा है। तो इस पर एक रिसेंटली रिपोर्ट आई है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो कि फिफ्थ थी है, इसमें चाइल्ड मैरिज देखा गया है कि काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। अब हम तो मैरिज को जो है एज, जो लीगल मैरिज एज है उसे बढ़ा रहे हैं, यहाँ चाइल्ड मैरिज भी चल रही है। तो चाइल्ड मैरिज जैसे त्रिपुरा, मणिपुर और आसाम में जो है हमें देखने को मिल रहा है। त्रिपुरा में 33.1% जो 2015-16 में है वो बढ़कर 40.1% हो गई है। मणिपुर में देखें हम तो 13.7% से जो है 16.3% हो गई है और असम में 30.8 से जो है 31.8% हो गई है। और टीनेज की प्रेगनेंसी भी बढ़ गई है, जैसे त्रिपुरा, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और नागालैंड जैसे स्टेट्स में जो है ये टीनेज प्रेगनेंसी, जो कम एज की लड़कियां जो है प्रेग्नेंट हो जा रही हैं, इनकी प्रेगनेंसी भी जो है बढ़ी हुई है। अनीमिया का भी जो है इशू हमें देखने को मिल रहा है कि ये जो है काफ़ी प्रेवलेंट है वुमेन्स में और चिल्ड्रंस में। तो ये रिपोर्ट रिपोर्ट जो है हमें ये चीज़ें बताती हैं। इसके आगे देखें कि ये जो जय जेटली कमेटी थी जो क्या रिकमेंडेशन और दी है इसमें, तो इन्होंने जो है रिकमेंडेशन दिया है कि मैरिज एज को तो बढ़ाएंगे, 21 ईयर करेंगे। और इसका जो है ये कैसे जो है इस पर फीडबैक ली, कैसे जो है इस पर एक निर्णय पे आई, तो इन्होंने 16 यूनिवर्सिटीज़ जो अक्रॉस इंडिया हैं, पूरे देश भर में जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं, 16 जो प्रोमिनेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसके यंग एडल्ट से जो है इस इस पे भी जो है चर्चा ये लोग की है कि 21 ईयर यदि एज की जाती है मैरिज की, age of marriage को किया जाता है तो आ, क्या जो है फ़ायदे होंगे। तो इस तरह से जो है इन लोगों ने इस पर भी फीडबैक लिया था। और जो कॉलेज गर्ल्स हैं आ, उनको कैसे जो है ये ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था की जाए जिससे जो दूर जिन गर्ल चाइल्ड के से जो है घर से दूर कॉलेजेज हैं, स्कूल्स हैं, वहाँ पे इनकी फैसिलिटीज़ बढ़ाने के लिए आप ट्रांसपोर्टेशन जो सिस्टम है वो व्यवस्थित करें ताकि जो है ये स्कूल्स और कॉलेजेज आसानी से वुमेंस जो है लड़कियां जो है वो पहुंच सकें। तो ये रिकमेंडेशन थी। तीसरी ये कि स्किल और बिजनेस ट्रेनिंग भी दी जाए लड़कियों को, प्लस सेक्स एजुकेशन के बारे में स्कूल्स में बताया जाए।
ये जो है इन सारी चीज़ों को बताया जाए। और कमेटी ने ये भी किया, कहा कि जब तक जो है इन सारी चीज़ों को हम इम्प्लीमेंट नहीं करते हैं, तब तक हम लॉ बनाकर इस चीज़ को इम्प्रूव नहीं कर सकते हैं। जैसे एज को बढ़ाकर जो है इसको इम्प्रूव नहीं कर सकते हैं। हमें बेसिक चीज़ें जैसे स्किल्स और बिजनेस ट्रेनिंग भी बढ़ानी होगी, लड़कियों के लिए सेक्स एजुकेशन स्कूल्स में जो है बताने होंगे। प्लस यहाँ पे जो है कॉलेजेस में गर्ल्स के, के ट्रांसपोर्ट जो इनके घरों से जो है काफ़ी दूर जो कॉलेजेस हैं, स्कूल्स हैं, उनके लिए जो है ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था करनी होगी, तब जाकर जो है ये लॉ कहीं ना कहीं कामयाब होंगे। तो ये रिकमेंडेशन थी जय जेटली कमेटी की। अच्छा, इसमें देखें कि लीगल फ्रेमवर्क क्या है मिनिमम age of marriage का। तो जो मिनिमम age of marriage जो है सबसे पहले 1860 में जो है ये लोग आ, लाए थे, जिसमें इन्होंने कहा था आ, कि आईपीसी जो है उसमें क्रिमिनलाइज किया गया जो सेक्सुअल इंटरकोर्स यदि 10 ईयर से कम एज की लड़की के साथ किया जाता है तो वो जो है क्रिमिनलाइज किया गया उसको और उसे जो है रेप बताया गया। अच्छा, इसको फिर से जो है बढ़ाया गया था। 1927 में एज ऑफ कंसेंट आया, एज ऑफ कंसेंट जो आया आ, इसको अमेंड किया गया और जो है यहाँ marriageable जो एज है उसको 12 ईयर किया गया, यानी कि 12 साल से कम उम्र की लड़कियों की यदि शादी होती है तो उसे जो है इनवैलिड माना जाएगा। अच्छा, अब मैं ये शारदा शारदा एक्ट के बारे में देखें तो यहाँ भी जो है मिनिमम एज फिक्स की गई। ये शारदा एक्ट में जो है ये कहा गया कि वुमेन्स की एज 14 साल और जो है मेन की एज जो है वो 18 ईयर होनी चाहिए। तो ये जो child marriage restraint act C M R A भी इसको कहते हैं, 1929 में जो जो शारदा एक्ट आया था उसको चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट भी कहते हैं 1929 का। तो यहाँ पे अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि इसको बड़े प्रोमिनेंट लोग जो है इसका अपोज भी किए थे जो एज बढ़ाई जा रही थी। जैसे जो बाल गंगाधर तिलक हैं उन्होंने भी जो है ये चाइल्ड मैरिज जो एज थी, जो जो लीगल मैरिज एज एज थी उसको बढ़ाया जा रहा था, उस पर इन्होंने अपोज किया था। 1978 में जो है फिर से 18 ईयर और 21 ईयर इस लॉ को अमेंड करके किया गया कि मिनिमम एज जो है 18 ईयर और 21 ईयर होगा। फिर इसको जो है प्रोहिबिशन किया गया चाइल्ड मैरिज एक्ट से कि जो यदि जो है कहीं पे चाइल्ड मैरिज जो है होती है तो वहाँ पे जो है लीगल एक्शन लिया जाएगा, उन्हें जो है उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी, उन्हें सज़ा दी जाएगी। तो ये 2006 में बना था prohibition of child marriage act PCMA 2006। तो इस तरह से जो है चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया गया। अच्छा, यदि यहाँ हमें चेंजेस लाने होंगे, 18 से 21 साल करने होंगे, तो इन सारे एक्ट में जो है हमें बदलाव लाने पड़ेंगे।
अब डिफरेंट रिलीजन में हम देखें कि क्या मैरिज मिनिमम एज है। जैसे देखें कि हिंदू में जो है क्या है कि Hindu marriage एक्ट 1955 में आया था, उसमें जो है ये कहा गया कि 18 ईयर जो है वो मिनिमम एज होनी चाहिए ब्राइड के लिए, दुल्हन के लिए, और 21 ईयर जो है एज होनी चाहिए ग्रूम के लिए। तो 21 ईयर जो है एज होनी चाहिए दूल्हे के लिए और 18 साल जो है वो दुल्हन के लिए ये एज होनी चाहिए। ये Hindu marriage एक्ट 1955 का बताता है। इस्लाम में ये है कि यदि कोई जो लड़की है वो प्यूबर्टी को अटेंड कर लेती है तो वो जो है लड़की शादी के लिए तैयार हो जाती है, इस्लाम की, इस्लाम धर्म जो है कहता है। स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 का कहता है, prohibition of child marriage act 2006 six, six का और स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 का ये प्रिस्क्राइब करते हैं कि जो मिनिमम एज होनी चाहिए वुमेन्स के लिए वो 18 ईयर और मेन के लिए जो है 21 ईयर ये होनी चाहिए। तो इस तरह से जो है ये रिलीजन हमें बताते हैं, जो रिलीजियस एक्ट बने आ, वो बताते हैं कि हिंदू के लिए, मुस्लिम के लिए किस प्रकार जो है एज आ, ये डिटरमाइन किया गया। इसके आगे देखें कि वे फॉरवर्ड क्या होगा, इससे क्या बूस्टिंग मिलेगी आ, यदि हम मिनिमम एज को बढ़ाते हैं तो। तो बूस्टिंग इस बात की भी मिलेगी कि एजुकेशन बूस्टिंग होगी। एजुकेशन जो है वो जो ट्वेल्थ क्लास तक ही लड़कियां पढ़ पाती थी, 18 ईयर अटेंड करते ही उनकी शादी कर दी जाती थी, अब वो आसानी से ग्रेजुएशन भी कर सकती हैं। 21 ईयर जो है आ, जब तीन साल एज बढ़ी है तो आसानी से ग्रेजुएशन कर लेंगी। तो यानी कि जो एजुकेशन है वो आसानी से एक्सेस कर सकती हैं। और जो एक लोगों के अंदर एक स्टीरियोटाइप बन चुका है कि जब ही जो है एटीन ईयर कंप्लीट करेंगी, यानी कि ट्वेल्थ जो है कंप्लीट करेंगी तो इनकी शादी कर देंगी, वो अब धीरे धीरे चेंज होगा। दूसरी चीज़ ये कि हम स्किल और बिजनेस ट्रेनिंग की बात भी कर रहे थे, सेक्स एजुकेशन की भी बात कर रहे थे, ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा इनके लिए। प्लस जो एसेसिबिलिटी स्कूल्स की है वो बढ़ेगी, और वो बढ़ेगी तो गर्ल्स जो हैं कॉलेजेस जा पाएंगी, स्कूल्स जा पाएंगी, जिससे जो है आसानी से उनको चीज़ें चीज़ों के बारे में जानकारी होगी और एजुकेशन से जो है इनका डेवलपमेंट होगा। दूसरी चीज़ की मास अवेयरनेस प्रोग्राम्स भी इसके लिए चलाया जाए, जिससे लोग जो है चाइल्ड मैरिजेस से बचें और एक मिनिमम एज जो है उसको फॉलो करें, उस तरह से जो है शादियां करें, जिससे जो बीमारियां हैं, जो डिजीज़ हैं, ये ये एज से पहले शादी कर देने से जितनी भी बीमारियां फैल रही हैं या फिर जो है मैटरनल मोर्टेलिटी रेट या फिर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हमें देखने को मिल रहा है, एनीमिया जैसी बीमारियां देखने को मिल रही हैं, उसके बारे में कहें कि बताएं कि हाँ ठीक है ये बीमारियां जो है फैल रही हैं इसके कारण। तो मास अवेयरनेस करना भी हमारे लिए ज़रूरी है कि हम करेंगे तो इस तरह से जो है आ, हम जो है इसमें चेंजेस ला सकते हैं। अच्छा, अब देखें कि लीगल मैरिज एज जो है अलग-अलग देशों में कितना है। तो चाइना में 20 साल है गर्ल्स के लिए और बॉयज़ के लिए 22 साल है। अब बांग्लादेश में देखें तो 18 साल जो है गर्ल्स के लिए और 21 साल जो है बॉयज़ के लिए है। इंडिया में 18 साल जो है पहले था, आ, अभी भी है, प्रपोजल आ गया है तो इसको चेंज करेंगे, और 21 साल जो है बॉयज़ के लिए है। जापान में 20 साल की लड़कियां और 20 साल के ही लड़के भी होते हैं जो कि जिनकी जो जो है लीगल एज इनकी होती है शादी की। यूएस में 18 साल 18 साल दोनों के लिए होती है। ब्राज़ील में 18 18 साल ही होती है और रसिया में 18 18 साल ही होती है। यूके में भी 18 18 साल होती है। मलेशिया में मलेशिया में जो है सोलह साल की लड़की और 18 साल की लड़की लड़के के लिए जो है ये लीगल मैरिज एज होती है। ईरान में जो है गर्ल्स के लिए बहुत कम एज में ही जो है ये डिफाइंड ही नहीं है बिल्कुल, इधर शादियां चलती हैं वैसे, और बॉयज़ के लिए जो है थर्टीन ईयर ये डिफाइंड कर रखे हैं। तो इस वीडियो में हमने देखा कि जो लीगल मैरिज एक्ट है, जो लीगल मैरिज एज है, उसको जो हम बढ़ा रहे हैं उससे क्या-क्या जो है इम्पैक्ट पड़ने वाला है। जय जेटली कमेटी के बारे में ध्यान रखिएगा कि ये जो है ministry of women child and development ने इसको बनाया था और इन्होंने जो है रिकमेंडेशन दी थी कि जो है यहाँ पे इन जो है ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था की जाए वुमेंस के लिए, प्लस जो है स्किल और बिजनेस ट्रेनिंग की व्यवस्था की जाए, सेक्स एजुकेशन की व्यवस्था की जाए, जिससे इनकी जो है वुमेंस की कंडीशन जो है वो ठीक ठाक हो सके। तो इस तरह से जो है मिनिमम एज फॉर मैरिज को बढ़ा के आ, हमें वुमेंस की एम्पावरमेंट कर सकते हैं। वुमेंस की एम्पावरमेंट होगी तो जो है समाज में हम देखेंगे कि इनके अंदर बदलाव आएंगे और जो लोगों को दबाते हैं बिल्कुल जो है लड़कियों को जो है दबा के रखते हैं उसमें चेंजेज आएंगे, लोगों की स्टीरियोटाइप जो इनका बना हुआ है वो चेंज होगा और इस तरह से जो है आ, जो वुमेंस हैं वो भी जो है मेंस से इक्वली जो है कॉम्पिटिट कर पाएंगी। तो ये जय जेटली कमेटी को आप ध्यान रखिएगा, जो लीगल एज मैरिज का है वो वुमेंस की बढ़ाई जाएगी। तो इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन जो है पूछे जा सकते हैं, आप ध्यान रखिएगा। प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन आ सकते हैं और मेंस में भी आपसे जो है इससे क्वेश्चंस आ सकते हैं, खास करके इससे में जो है इससे क्वेश्चन आ सकते हैं, तो आप बिल्कुल प्रिपेयर रहेंगे इससे, ताकि यदि क्वेश्चन आते हैं तो उसको आप अटेंड करें। Okay, thank you.